हेलो एवरीवन, तो लास्ट क्लास में मैं 3 क्वेश्चन करा चुका था। देखो क्वेश्चन 1 ही जबरदस्त तरीके से था, क्वेश्चन 2 और क्वेश्चन 3 हमारा हो गया था। आज क्वेश्चन 4 हम लोग करेंगे। तो क्वेश्चन 4 के लिए रेडी हो जाओ, रेडी हो जाइए, क्वेश्चन 4 के लिए रेडी हो जाइए। तो देखो क्वेश्चन 4 क्या कर रहा है, मैं चाह रहा हूं आप लोग से कि आप लोग वीडियो को पॉज करो, वीडियो को पॉज करो और इसको अपने अपने तरीके से करने की कोशिश करो, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया है, समीकरण को हल करो। चलो समीकरण को हल किया है, लेकिन यहाँ पे देख रहे हो ये डिफरेंशिएशन है, है ना। तो यहाँ पे अवकल समीकरण है एक्चुअली, लेकिन ना क्वेश्चन में आपको सिर्फ समीकरण दे देगा, समीकरण में दे देगा, है ना, समीकरण हल करो बोल देगा, तो आपको पता करना अच्छा समीकरण कुछ अधूरा अधूरा सा लग रहा है, अच्छा ये अवकल समीकरण वाला है क्या, तो पेपर वाले ने हमारे को थोड़ा सा ट्रैप करने की कोशिश किया। यहाँ पे अवकल समीकरण लिख देते ना तो हम लोग को पता चल जाता, अरे यार अवकल समीकरण, अच्छा चैप्टर 9, ओ लेकिन अभी तो लिखा नहीं, सिर्फ समीकरण दे दिया, तो मेरे को तो पता है नहीं, तो डिफरेंशिएशन अगर के फॉर्म में दिया है तो अवकल समीकरण है। चलो अवकल समीकरण को हल करो, ठीक है, अवकल समीकरण को हल कर देते हैं। तो ये हो जाएगा dy by dx बराबर sine x sine x into sine y। इसमें ना कई बच्चे ना फंस रहे होंगे, पता हूँ कई बच्चे फंस रहे होंगे कि क्या करें। मैं आपको क्या बोला था, वेरिएबल सेपरेशन याद रखना, x वाले को एक तरफ, y वाले को एक तरफ। चलो काम में लग जाओ, x वाले को एक तरफ, y वाले को एक तरफ। तो देखो ध्यान से देखो, ये मैं सबसे पहले x वाले को इधर भेज दिया, तो ये क्या हो जाएगा sine x into sine y into d x। अब ये y वाला टर्म है, ये y वाले को इधर भेज दिया, गुणा में तो भाग में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा dy by, ये गुणा में तो इधर चले जाएगा साइन वाई साइन वाई, और ये क्या हो जाएगा साइन एक्स साइन, हाँ ये साइन एक्स है ना, ये साइन एक्स और डी एक्स। ये लो अब तो हो गया। अब क्या करता हूँ, दोनों पक्षों में समाकलन करता हूँ, दोनों पक्षों में समाकलन लिखना, समीकरण 1 दे दो, समीकरण 1 में दोनों पक्षों में समाकलन करने पर तो यहाँ पे समाकलन डाल दो, यहाँ पे दोनों पक्षों में समाकलन डाल दो, dy by sine y dy by sine y is equal to integration of sine x d x sine x d x। अब यहाँ पे एक नया फॉर्मूला आने वाला है, एक नया फॉर्मूला आने वाला है, उस नया फॉर्मूले को नोट कर लो। देखो चलो इस एक स्टेप के बाद लिखाता हूँ। अब 1 बाई साइन एक्स का 1 बाई साइन एक्स हम लोग को ना 1 बाई साइन एक्स क्या होता है भैया, 1 बाई साइन एक्स का कोई इंटीग्रेशन नहीं होता, पर 1 बाई साइन एक्स ना कॉस 1 बाई साइन वाई है ना, यहाँ पे साइन वाई साइन एक्स बोल रहा था, तो यहाँ पे चलो मैं फॉर्मूला पहले लिखा दूँ क्या। यहाँ पे देखो हम लोग क्या है, त्रिकोणमिति में हम लोग पढ़े हैं कि 1 बाई साइन एक्स कितना होता है, कॉसेक एक्स होता है, कॉसेक एक्स होता है। तो यहाँ पे y है, इस देखो यहाँ पे y है, तो 1 बाई साइन y क्या हो जाएगा, कॉसेक y हो जाएगा, बस इतना ही फर्क है, तो कॉसेक y हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर भी मैं आप लोग तसल्ली के लिए लिख देता हूँ, तो 1 बाई साइन y कितना हो जाएगा, कॉसेक y हो जाएगा सर, ये कॉसेक y हो जाएगा। क्लियर है क्या यहाँ तक बात? हाँ सर क्लियर है। तो यहाँ पे मैं 1 बाई साइन y को क्या लिख रहा हूँ, कॉसेक cosec y और ये dy, dy is equal to integration sine x है, ये साइन एक्स और dx। अब आप लोग को ना कॉसेक एक्स का मैं इंटीग्रेशन नहीं बताया हूँ, कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन नहीं बताया हूँ। तो देखो कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होने वाला है, ये नया फॉर्मूला है, याद कर लो। कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, minus minus log base e, minus log base e cosec x plus plus cot x plus cot x plus cot x, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है हमारा y है, तो इंटीग्रेशन यहाँ पे integration cosec y dy है, तो यहाँ पे इंटीग्रेशन यहाँ पे dx भी लगाओ, यहाँ पे dx भी लगाओ, यहाँ पे dx भी लगाओ, ये तो यहाँ पे क्या है देखो cosec x dx है, तो उसका फॉर्मूला क्या है minus log base e cosec x plus cot x। यहाँ पे क्या है cosec y है, तो यहाँ पे cosec y dy का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, सिर्फ x की जगह y लग जाएगा, सिर्फ x की जगह y लग जाएगा, सिर्फ x की जगह y लग जाएगा। तो मैं यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन कर रहा हूँ, तो ये होगा माइनस लॉग बेस e क्या हो जाएगा बताओ, cosec y है ना, cosec y plus cot y plus cot y plus cot y is equal to sine x का क्या होता है, साइन एक्स का integration minus cos x, minus cos x और प्लस सी। प्लस सी हम लोग क्यों लगाते हैं आप लोग को मैं पहले ही बता चुका हूँ, मेरा इंटीग्रेशन वाला Lecture को देखो। तो ये हमारा आंसर आ गया, ये हमारा आंसर आ गया, ये हमारा आंसर आ गया, ये हमारा आंसर आ गया। इतनी सी बस बात थी, इतनी सी बस बात थी। और इस बात के लिए आप लोग अपने आप को दुख दर्द दे रहे थे कि क्या करेंगे सर 12वीं में, क्या करेंगे सर 12वीं में। तो ये फार्मूला को मैं पैक कर देता हूँ, तो ये फार्मूला को मैं गुलाबी कली से पैक कर देता हूँ। ये एक फार्मूला ना, ये एक फार्मूला, ये याद रखोगे। अगर ये आप लोग याद रख लिए तो इसी से तो ये आया है क्या, ये फार्मूला, ये दोनों तो सेम तो है क्या, ये दोनों तो सेम है। अगर ये आप लोग याद रख लोगे तो ये वाला फार्मूला याद रखने में आप लोगों को कुछ दिक्कत हो जाएगी क्या बताओ, कुछ दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को? ये वाला फार्मूला याद रख लेना, ये वाला फार्मूला याद रख लेना, तो हो गया। ये सब फार्मूला आप लोग को याद करना है, सब फार्मूला आप लोग को याद करना है। बोलो कोई दिक्कत है क्या आता? तो क्वेश्चन हो गया, हो गया क्वेश्चन, और आपको नंबर मिल गया, आपको नंबर मिल गया। तो क्वेश्चन नंबर 5, अच्छा क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 को देखते हैं। अवकल समीकरण है ना, ध्यान से देखना, अवकल समीकरण दे दिया है, अवकल समीकरण को हल करो, ठीक है। एक्स वाला पार्ट एक तरफ, वाई वाला पार्ट एक तरफ, कोई बात नहीं सर। तो ये dy by D x, ये तो यार तुम लोगों को करना चाहिए यार, ये तो मतलब तुम लोग मेरे को बोलो ना कि सर ये वाला हम लोग करेंगे, और बोल भी दोगे तो मैं सुनूंगा कैसे, क्योंकि हम लोग तो दूर है ना, पास आओ ना कभी मिलने मिलने के लिए। तो x एक तरफ y एक तरफ हम लोग कर देते हैं, चलो x एक तरफ y एक तरफ, तो ये क्या हो गया dy बटा y, direct कर रहा हूँ मैं, और ये साइन एक्स गुणा dx, ये लो बताओ, ये आप लोगों को पता चला क्या, y गुणा में है तो इधर आके भाग में हो गया, dx भाग में तो उधर जाके गुणा में हो गया। अब दोनों पक्षों में क्या करूंगा, समाकलन करूंगा, और आप लोग को लिखना है समीकरण एक में दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, इतना तो कर सकते हो ना मेरे लिए, है मैं भी तो कर रहा हूँ ना आप लोग के लिए, देख रहे हो क्या। तो ये हो गया dy by y is equal to sine x Sine x d x। अब इसका ना इंटीग्रेशन क्या होता है, हायदा मत करना, पढ़ा चुका हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, पढ़ा चुका हूँ। तो जो डायरेक्ट इसमें आया है ना, आप लोग से बच्चा आग्रह है मेरा कि आप लोग मेरे पहला वाला जो इंटीग्रेशन है ना समाकलन की वीडियो देख के आइए, पूरा क्वेश्चन तो ऐसे ही बन जाएगा, आप लोग तो निपटा दोगे, मेरे से जल्दी निपटा दोगे, इस बात का मेरे को तो डर है। तो यहाँ पे क्या है, dy by Y है, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होता है भाई, लॉग बेस ई वाई, इसका इंटीग्रेशन होता है भाई, सूत्र होता है, सूत्र होता है, प्लस साइन एक्स का क्या होता है, minus cos x, minus cos x plus ये उत्तर आ गया। ये एक नंबर के लिए पूछेगा, ये एक नंबर के लिए पूछेगा, किस्मत अच्छी रही तो दो नंबर के लिए भी दे सकते हैं, किस्मत अच्छी रही तो दो नंबर के लिए भी दे सकते हैं। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं, समझ में आ गया, ठीक। तो देखो क्वेश्चन नंबर 6, अब देखो क्वेश्चन नंबर 6 भी इजी है, अवकल समीकरण बोला, ठीक है, तो मैं सॉल्व करके लिखा, सॉल्व अवकल समीकरण ना, ठीक है, dy by dx, okay sir dy by dx, फिर क्या दिया है, 1 plus x, 1 plus x into 1 plus y square, ये दिया हुआ है। अब वेरिएबल सेपरेशन, x वाला पार्ट एक तरफ, y वाला पार्ट एक तरफ, तो यहाँ पे y वाला पार्ट मैं इधर ले आता हूँ, तो ये dy by क्या हो जाएगा, 1 plus y square, 1 plus y square, ये x वाला पार्ट है ना dx, तो उसको मैं इधर ले जाता हूँ, तो ये हो जाएगा 1 प्लस x dx। तो देखो मैं आप लोग को क्या किया, कुछ मैं नहीं किया, सिर्फ ये y वाले पार्ट को, ये y वाले भैया को इस तरफ भेज दिया और x वाले भैया को इस तरफ भेज दिया, ये y वाले को मैं इस तरफ भेज दिया और x वाले को मैं इस तरफ भेज दिया। क्लियर है क्या? तो dy by ये इधर पूरा y वाला टर्म हो गया मेरा, एक इधर इधर जो है पूरा y वाला टर्म हो गया, और इस तरफ जो है, इस तरफ जो है मेरा पूरा x वाला टर्म हो गया। तो यही तो हम लोगों को करना है, y वाला पार्ट एक तरफ और x वाला पार्ट एक तरफ। अब इसमें क्या करना है, समीकरण एक दे दो। समीकरण एक में आप क्या करूंगा, दोनों पक्षों में समाकलन करूंगा, तो देखो क्या आने वाला है। दोनों पक्षों में अगर मैं समाकलन कर दूं तो ये हो जाएगा dy by 1 plus y square, 1 plus y square, ये हो जाएगा 1 प्लस x और ये हो जाएगा dx। Clear है क्या? अभी आप लोगों को फॉर्मूला मैं आप लोगों को पहले भी कई बार बता चुका हूँ, है ना। आप इंटीग्रेशन वाला पार्ट आप लोग पढ़ के आना, 1 plus x square dx क्या होता है, tan inverse x, tan inverse x। यहाँ पे क्या है, अरे यहाँ पे कुछ नहीं है तो 1 है ना, यहाँ पे कुछ नहीं है तो 1 है, तो यहाँ पे क्या है, x की जगह सिर्फ y है, तो यहाँ पे सिर्फ x की जगह क्या है, y है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, tan inverse y हो जाएगा। तो फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ, तो क्या हो जाएगा, 1 अपॉन 1 प्लस वाई स्क्वायर क्या हो जाएगा dx, यहाँ पे क्या हो जाएगा tan inverse y हो जाएगा, tan inverse y हो गया, ये फॉर्मूला है। तो यहाँ इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा सर, इसका इंटीग्रेशन ना अभी तो बताया सर, ये हो जाएगा tan inverse y हो जाएगा is equal to, इसको आप तोड़ के लिख सकते हो, कैसे लिख सकते हो, पहले ऐसे कर देता हूँ, 1 इंटू डी एक्स, एक के साथ dx ले लो, 1 इंटू डी एक्स प्लस फिर क्या है x, तो ये एक बार x के साथ dx ले लो। क्लियर है, tan inverse y। अब देखो आ गया आ गया आ गया, मेरा तो आ गया, आप लोग का आया कि नहीं पता नहीं, पर मेरा आंसर तो आ गया। tan inverse y, देखो 1 इंटू dx, dx होता है, dx का इंटीग्रेशन x होता है, प्लस प्लस x, x यहाँ पे कुछ नहीं है तो x की पावर 1 है, तो x की पावर n वाला फॉर्मूला लगेगा, और x की पावर 1 का इंटीग्रेशन होता है x की power n plus 1 upon n plus 1, तो वही वाला फॉर्मूला लगा दूंगा, x की पावर n plus 1 और n क्या है 1, तो 1 प्लस 1 क्या हो जाएगा 2, और यहाँ पे होता है n plus 1, n क्या है 1, तो 1 प्लस 1 हो जाएगा 2 और प्लस c लगा दो, ये हो गया आंसर, ये हो गया आंसर। तो देख रहे हो कितना छोटा छोटा आंसर है, और इसका फॉर्मूला ये मैं इंटीग्रेशन में पूरा बता चुका हूँ, ये मैं इंटीग्रेशन में बता चुका हूँ। या आप लोग ध्यान से अगर पढ़े होगे, मेरे एक एक Lecture को सुन रहे होगे, हर वो स्टूडेंट जो मेरा Lecture शुरू से लास्ट तक देख रहा है उसको सब पता है कि क्या कहाँ से आया, क्या क्या हो रहा है, सब पता है। तो आप लोग अगर इसमें डायरेक्ट आए होगे ना तो बच्चों, तो पहले भाई पिछले वाला तो चैप्टर करके आओ फिर इसमें आना, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखता हूँ। चलो क्वेश्चन नंबर 7 ना ध्यान से देखो, क्वेश्चन नंबर 7 ध्यान से देखो, मैं सॉल्व कराया, ये क्वेश्चन नंबर 7 सॉल्व करवाया। ये है dy by dx, dy by dx, और ये क्या है 1 plus y square, 1 plus y square upon 1 plus x square, ठीक है। Y वाला एक तरफ, x वाला एक तरफ, तो ये y वाला टर्म है ना, y वाले टर्म को इधर भेजा तो क्या हो जाएगा dy 1 plus y square, clear है क्या। यहाँ पे dx को इधर भेजा, ये dx को इधर भेजा, और ये तो अपनी जगह में रहेगा 1 प्लस एक्स स्क्वायर। अब कैसे कि आप लोगों को समझ में आ रहा है क्या, अरे भाई ये y वाला जो टर्म था ना उसको इधर लाया, x वाला टर्म था इधर लाया, बस दो लोग का हेरा फेरी किया मैं, इसका इस भाई साहब का किया और इस भाई साहब का, ठीक है। इसको y की तरफ भेज दिया, इसको y की तरफ भेज दिया और इसको x की तरफ भेज दिया, बस यही तो कर रहा हूँ। अब क्या करता हूँ, इसको समीकरण एक दे दो, समीकरण एक में दोनों पक्षों में समाकलन करने पर लिख देना, तो ये क्या हो जाएगा dy is equal to 1 plus y square is equal to integration dx upon ना 1 प्लस एक्स स्क्वायर। अब इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, आप लोग को इंटीग्रेशन में बताया गया है कि 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होता है tan inverse x. यहाँ पे क्या है 1 अपॉन, यहाँ पे कुछ नहीं है तो 1 है ना भाई, 1 अपॉन 1 प्लस वाई स्क्वायर है तो tan inverse y हो जाएगा। यहाँ पे देखो क्या होता है, integration 1 upon 1 plus x square dx का इंटीग्रेशन होता है tan inverse x। तो यहाँ पे अगर मैं y कर दूं 1 into dy 1 plus y square, तो बस x की जगह y आ जाएगा, tan inverse y, yes obviously plus c और प्लस c डालना का। तो यहाँ पे देखो वही वाला फॉर्मूला लगेगा, तो ये हो जाएगा tan inverse y, ये tan inverse y इसका हो जाएगा is equal to tan inverse x is equal to tan inverse x, plus c हमेशा डालना, प्लस c डालना मत भूलना। ये लो, ये हो गया, ये हो गया आंसर, आंसर खत्म, आंसर, ये आंसर।
ये हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 8, ये क्वेश्चन नंबर 8 इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन नंबर 8 इंपॉर्टेंट है। अगर 4 नंबर का क्वेश्चन आया तो यहीं से फूटेगा। क्वेश्चन नंबर 8 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 8 और उसके बाद ये फिर ये Lecture और ये अध्याय दोनों खत्म, Lecture और दोनों ये अध्याय भी खत्म। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, अवकल समीकरण को हल करो। तो यहाँ पे ध्यान से हम लोग को देखना है। अभी तक जो क्वेश्चन करवाया ना उसमें हम लोग क्या कर रहे थे कि x के टर्म एक तरफ ले जा रहे थे और y के टर्म एक तरफ ले जा रहे हैं। इसमें नहीं ले जा पाओगे। अगर ऐसा आप लोग को दिखा ना तो देखो x के टर्म और y के टर्म कैसे कैसे ले जाओगे, नहीं जा पाएगा, करके देखना। तो यहाँ पे ध्यान से देखना। तो इसको क्या करना, जब कभी भी ऐसे दिखा किस रूप में दिख रहा है उस रूप की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये जो है क्या दिया हुआ है, dy by dx plus y tan x is equal to sec x दिया है, ठीक है। तो इसको किससे तुलना करना है हम लोग को, देखो dy by dx plus py is equal to q से तुलना करने पर, से तुलना करने पर, तुलना करने पर। तो आप लोग को ये ध्यान देना है, ठीक है। जब वेरिएबल सेपरेशन ना हो, मतलब x का टर्म एक तरफ मस्त तरीके से ना चला जाए, y का टर्म एक तरफ ना जाए, तो आप लोग को इससे तुलना करना है। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख लो इस चीज़ को। अब अगर हम लोग तुलना करें तो ध्यान से देखो, तो dy by dx, dy by dx, py है तो y तो दिया हुआ है, y तो दिया हुआ है, तो ये tan x किसकी वैल्यू हो गई, p की वैल्यू हो गई। तो p की वैल्यू क्या है, p की वैल्यू है tan x, p की वैल्यू tan x है। ध्यान से देखो ना, तुलना करो ना, ये y का y हो गया, p है ना p, तो ये p होगा ऑब्वियसली। तो यहाँ पे q है तो ये q की वैल्यू हो जाएगी, ये q की वैल्यू हो जाएगी, ये q, q की वैल्यू क्या है, sec x, sec x। अब ये मत बोलना सर यहाँ पे p पहले है तो tan x पहले होना चाहिए, y बाद में होना चाहिए। अरे भाई गुणा है, 2 गुणा 3 करो या 3 गुणा 2 करो, दोनों में आंसर सेम आ जाएगा, ठीक है। तो ये तुलना कर लिए, सबसे पहले इससे तुलना करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि वेरिएबल सेपरेशन नहीं हो रहा था। वेरिएबल सेपरेशन का मतलब ये आसानी से हो जाना चाहिए, y वाला टर्म एक तरफ और x वाला टर्म एक तरफ, इसमें नहीं होगा, करके देख लो। तो हम लोग क्या करें, इससे तुलना करें जहां p और q पा गए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, IF निकालेंगे। ये IF का फॉर्मूला होता है, IF का फॉर्मूला होता है e की पावर इंटीग्रेशन p dx। ये एक फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला याद करो, ठीक है। ये फॉर्मूला आप लोग को याद करना है, ये फॉर्मूला याद करना है। ये IF हो जाएगा। अब वैल्यू पुट कर रहा हूँ, IF is equal to e की पावर इंटीग्रेशन p, p क्या है, tan x है, p क्या है, tan x है, p है Tan x dx, p क्या है tan x dx। अब बताऊं इसमें इंटरेस्टिंग बात क्या है कि tan x का इंटीग्रेशन अभी तक आप लोग को मैं नहीं बताया। जैसे कि इससे पहले वाले में आप लोग को याद है कॉसेक x का इंटीग्रेशन बताया था, वो मैं समाकलन में नहीं बताया था। वैसी समाकलन जब पढ़ाया तो tan x का इंटीग्रेशन नहीं बताया हूँ। tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है आप लोग मेरे को बताओ। tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है आप लोग मेरे को अभी के अभी बताओ। tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है? tan x का इंटीग्रेशन बताऊँ क्या होता है सर? tan x का इंटीग्रेशन ना, ये tan x का इंटीग्रेशन सर होता है log base e sec x, sec x ये होता है, ये होता है। और हमेशा e की पावर में ये log base e है ना, ये कट जाता है, ये कट जाता है। हमेशा e की पावर में अगर log base e आएगा तो ये दोनों कट जाएगा, तो क्या बचा IF, सिर्फ sec x बचा, सिर्फ sec x बचा, सिर्फ sec x बचा। यहाँ तक बात क्लियर है क्या? यहाँ तक बात क्लियर है क्या? मेरे को पूरा यहाँ तक बताओ, यहाँ तक बात क्लियर है क्या? यहाँ तक बात क्लियर है क्या? e की घात अगर log base e होता है तो log base e से e cut जाता है, तो IF की वैल्यू तो ये आ गई। तो पहले आप लोग को ये दूसरा फॉर्मूला आप लोग को क्या याद करना है, दूसरा फॉर्मूला याद करना है। देखो क्या यहाँ पे क्या है, ये जो होता है ना डिपेंडेंट टर्म होता है, ये डिपेंडेंट टर्म अभी क्या है, डिपेंडेंट टर्म y है, तो यहाँ पे क्या लिखना है y into IF। अगर यहाँ पे अगर x होता ना तो वहाँ पे x लिखते, ठीक है। अभी y है ना तो वहाँ पे y लिखे, y into IF integration q into IF, और यहाँ पे क्या है dx, x के सापेक्ष है, x के सापेक्ष है तो यहाँ पे dx लिखेंगे, dx लिखेंगे। तो ध्यान से देखो मैं क्या बोला, ऊपर में क्या है डिपेंडेंट टर्म, तो यहाँ पे डिपेंडेंट टर्म लिखाएगा। क्लियर है क्या? यहाँ पे क्या है, ये जो x है इंडिपेंडेंट टर्म है, dx है, यहाँ पे ये dx है, इसीलिए मैं यहाँ पे भी dx लिखा और यहाँ पे भी dx लिख रहा हूँ, ठीक है। तो किसके सापेक्ष करना है वो क्वेश्चन में आपको दे दिया रहेगा। ये देखो यहाँ पे dx के सापेक्ष करना है, dx के सापेक्ष करना है, वो आप लोग को दे दिया रहेगा। यहाँ पे क्या लगाना है, y की x, y की x यहाँ पे दे दिया रहेगा, यहाँ पे दे दिया रहेगा। क्लियर है क्या बात? तो ये सूत्र होता है, तो इस सूत्र को आप लोग को मस्त बक्से में आप लोग को भर लेना है, ठीक है। ये 4 नंबर के लिए पूछेगा, ये 4 नंबर के लिए पूछेगा। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही है क्या? यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही है क्या बताओ? यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही है क्या? इसको हरा कलर कर दो, चलो। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही है। अब इसमें सब वैल्यू पुट करेंगे, इसमें सब वैल्यू मैं पुट करने वाला हूँ, इसमें सब वैल्यू मैं पुट करने वाला हूँ, तो इसको मिटा दूँ क्या? तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, ध्यान से देखना, ये आप लोग कर लिए हो। अभी सब वैल्यू मैं पुट करने वाला हूँ, सब वैल्यू मैं पुट करने वाला हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखना। ओ ये तो मिट रहा नहीं है, ये तो मिटेगा नहीं, ये तो मिटेगा नहीं, तो चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबकी वैल्यू पुट कर रहा हूँ, तो ध्यान से देखो, इधर देखो, ये y का y हो जाएगा, ये y का y, ये y का y, है ना, एडजस्ट कर लेना, y का y into IF क्या है, IF IF I, ये sec x, sec x is equal to integration, integration क्या है q, q क्या है यहाँ पे sec x है, q क्या है sec x, sec x into IF क्या है, IF है sec x, IF भी है sec x into dx, into d x। ध्यान से देखते रहना। तो क्या आ जाएगा ये, यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे लिख रहा हूँ ना, यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो y into sec x is equal to, यहाँ पे इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, sec square x, ये हो जाएगा sec x into sec x क्या हो जाएगा, sec square x d x। और sec square x का इंटीग्रेशन क्या होता है, sec square x का इंटीग्रेशन tan x होता है, sec square x का इंटीग्रेशन tan x होता है। तो कहाँ पे लिखूं मैं, यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखो यहाँ पे लिख रहा हूँ, जगह नहीं है करके, आप लोग एक के नीचे एक लिखना, आप लोग एक के नीचे एक लिखना। तो ये क्या हो जाएगा, y into sec x, y into sec x is equal to sec square x का डिफरेंशिएशन होता है tan x, tan x, tan x plus c करूंगा, tan x plus c करूंगा, tan x plus c करूंगा। तो आप लोग अगर चाहो तो यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, आप लोग अगर चाहो तो यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, या आप sec x को उधर आप लोग लिख सकते हो, पर यहाँ पे अगर छोड़ दोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये हो गया आंसर, ये हो गया आंसर। तो आप लोग को इसमें क्या करना था, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाली बात थी, यहाँ पे ध्यान से देखो, ये था इंपॉर्टेंट, पहला इंपॉर्टेंट ये था, या आप लोग इससे तुलना करो। और क्यों, क्योंकि वेरिएबल सेपरेशन नहीं हो पा रहा है, x एक तरफ और y एक तरफ नहीं आ पा रहा है। दूसरा ये वाला फॉर्मूला था, दूसरा ये वाला फॉर्मूला था, तीसरा ये वाला फॉर्मूला था, तीसरा ये वाला फॉर्मूला था। बस आप लोग को इतना सा करना है। और ये जो कंसेप्ट है ना, ये यहाँ पे जो कंसेप्ट है ना, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट कौन सा इंपॉर्टेंट है कि ये आप लोग को आता है क्या, अगर e की पावर में log base e है तो log base e और e cancel हो जाता है, तो जो बचता है वो आता है। तो ये मैं प्यार से आंसर लिख दिया, ये मैं आंसर लिखा। ये आप लोग को बोलो चमका क्या, ये आप लोग को, ये आप लोग को बोलो, ये आप लोग को बोलो आया क्या, ये आप लोग को बोलो आया क्या। अब लास्ट टॉपिक एकदम देखो क्या है, आप लोग को बोलेगा कि कोटि और घात फाइंड करने बोलेगा, कोटि घात, ठीक है, अवकल समीकरण की कोटि या अवकल समीकरण की घात आप लोग को ज्ञात करने बोलेगा। देखो अवकल समीकरण की कोटि हम लोग कैसे ज्ञात करते हैं, यहाँ पे मैं लिखा हूं उच्चतम कोटि के अवकलज की कोटि, उच्चतम कोटि के अवकलज, ध्यान देखना, उच्चतम कोटि के अवकलज को आप लोग को देखना है, किसको देखना है, उच्चतम कोटि के अवकलज, ठीक है। और अवकल समीकरण का घात क्या होता है, उच्चतम कोटि के अवकलज की उच्चतम घात। सर अब ये समझ में नहीं आ रहा, मैं बता रहा हूं। कोटि क्या होता है, हाईएस्ट, मतलब जिसका ज्यादा बार डिफरेंशिएशन हुआ है वो मेरा क्या होगा, वो मेरा क्या होगा, कोटि होगा। और जो ज्यादा बार डिफरेंशिएशन हुआ है उसको आप चुन लिए, उसी का घात हम लोग देखेंगे, उसको मैं घात बोलूंगा। जैसे यहां पे देखो, यहां पे सबसे ज्यादा डिफरेंशिएशन किसका कितने बार हुआ देखते हैं। यहां पे देखो, यहां पे डिफरेंशिएशन 0 बार हुआ है, हुआ ही नहीं है। यहां पे डिफरेंशिएशन एक बार हुआ है, dy by D x। यहाँ पे डिफरेंशिएशन 2 बार हुआ है, ये देखो, तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन 2 बार हुआ है। तो सबसे हाईएस्ट डिफरेंशिएशन को हम लोग को चूज करना है, तो हाईएस्ट डिफरेंशिएशन हम लोग ये चूज कर लिए, ये आया, ये आ गया।
तो हमारा क्या हाईएस्ट डिफरेंशिएशन कितने बार हुआ है, 2 बार हुआ है। तो हमारी क्या हो जाएगी, कोटि जो है, कोटि 2 हो जाएगी, कोटि 2, क्योंकि हाईएस्ट डिफरेंशिएशन कितने बार हुआ है, 2 बार हुआ है। और इसी का घात देखना है, इसी का घात, तो इसका घात कितना है, 1 है। इसका घात कितना दिया हुआ है, 1। एक कोटि जो है ना, ये कैसा दिया हुआ है, ये d² y, आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, जैसे है वैसे ही रखो, dx²। इसका घात कितना है, कुछ नहीं है तो 1 है, तो इसका घात कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, घात हो जाएगा 1। ध्यान से देखना। अब इसको देखो, सबसे पहले हाईएस्ट डिफरेंशिएशन देखो, देखो ये कितने बार डिफरेंशिएशन हुआ, 4 बार हुआ है, मत बोलना। अगर ये ऐसा रहता ना, ऐसा रहता d की घात 4y dx की घात 4, तब मैं बोलता इस केस में कि 4 बार डिफरेंशिएशन हुआ है। अभी 4 बार डिफरेंशिएशन नहीं हुआ है, इसकी घात 4 है, तो ये एक ही बार डिफरेंशिएशन हुआ है। dy by dx एक बार डिफरेंशिएशन हुआ है, मात्र एक बार। ये कितने बार हुआ है, ये देखो 3, ये 3 बार डिफरेंशिएशन हुआ है, 3 बार डिफरेंशिएशन हुआ है, और ये 0 बार हुआ है। तो सबसे ज्यादा कौन, किसको लोगे आप, इसको लोगे सबसे ज्यादा डिफरेंशिएशन। ये तो एक ही बार हुआ है, ये 3 बार हुआ है, 0 बार हुआ है, तो इसको चुन लो। तो हमारी कोटि क्या हो गई, कोटि हमारी 3 हो गई इस केस में, कोटि जो है, कोटि 3 हो गई। और जहां से कोटि निकाल रहे हो वहीं से घात निकालोगे, जहां से कोटि निकाल रहे हो वहीं से घात निकालोगे। तो इसका घात क्या है, इसका घात क्या है, जो ऐसे करके जो यहां पे रहेगा वो घात कहलाएगा। कुछ नहीं है तो 1 ही होगा। तो इसकी घात क्या है, इसकी घात हो जाएगी 1, इसकी घात क्या हो जाएगी 1, इसकी घात 1 हो जाएगी। अगर मैं इसका घात पूछूं ना, तो इसका घात 4 है, इसका घात 4 है। अगर ये, अगर मेरा कोटि, अगर मैं इसको सेलेक्ट करता ना कोटि के लिए, तो घात 4 होता, लेकिन सेलेक्ट तो अभी इसको करें ना, है ना। अब इसमें बताओ, इसमें तो ये देखो ये कितने बार डिफरेंशिएशन हुआ है, ये पूरा टर्म ना, ये ना पूरा टर्म 2 बार डिफरेंशिएशन हुआ है, 2 बार डिफरेंशिएशन। और ये कितने बार डिफरेंशिएशन हुआ है, 3 बार डिफरेंशिएशन हुआ है, 3 बार। तो इसकी कोटि क्या होगी, जो ज्यादा बार डिफरेंशिएशन होगा वो वहीं से कोटि लेना है। तो ये 2 बार हुआ तो इससे तो नहीं लूंगा, ये 3 बार हुआ है, हाँ यहीं से लूंगा। तो कोटि क्या हो गई, कोटि हो गई 3। अब जहां से कोटि लिए हो उसी का घात देखो, जहां से कोटि लिए हो उसी का घात देखो। तो बताओ तो क्या आने वाला है, जहां से कोटि है, जहां से कोटि है वहीं से घात आएगा, जहां से कोटि है वहीं से घात आएगा। तो इसकी घात ऐसे करके कुछ नहीं दिया है तो 1 ही होगा, तो घात क्या हो जाएगा 1, घात हो जाएगा 1। तो ये हो गया इसके लिए आंसर, ये दूसरे क्वेश्चन के लिए आंसर, ये तीसरे क्वेश्चन के लिए आंसर। 1 नंबर के लिए आता है, 1 नंबर के लिए आता है आप लोग। अब इसमें ना और चीज है, एक्सपोनेंशियल का टर्म आता है, ये साइन एक्स अगर डिफरेंशिएशन में तब आता है, कभी कभी ना कोटि परिभाषित होती है और घात परिभाषित नहीं होता, ये सब टर्म आता है। ये सब टर्म मैं ना अपने ना पेड यूजर को ना जो पढ़ाया हूँ हमारे ऐप में, उसमें डिटेल में बताया हूँ। अब इसमें अगर डिटेल में बताऊं तो आपको पेपर के लिए कुछ ही समय बाकी है, तो इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकते, बस जो आते हैं उसको मैं आप लोगों को एक टच करवा दिया। बाकी तो इसमें बहुत सारी बात कर सकते हैं अपन लोग, और बहुत सारी बात मैं जो कोर्स हम लोग बनाए उसमें मैं किया हूँ, पर इतना मोर देन सफिशिएंट आप लोग के लिए। तो यह अध्याय खत्म होता है बच्चों, पूरा मैं तरीके से करा दिया, देख रहे हो ये कंसेप्ट कराया, ये मैं बताया, ये पूरा बताया, क्या मतलब जर्नी चली ना हम लोग की। और पहला क्वेश्चन तो जबरदस्त तरीके से था, ये देख रहे हो, वाह क्या क्वेश्चन था, तो सब हो गया। तो यहाँ पे देखो आप लोगों को शुरू में बोला था ये कोटि बताऊंगा, घात बताऊंगा, हो गया। वेरिएबल सेपरेशन मतलब x के टर्म को एक तरफ, y के टर्म को एक तरफ, और ये वाला इस फॉर्म में आप लोगों को करना है। जब x का टर्म एक तरफ और y का टर्म एक तरफ ना हो तो ये वाला आप लोग को ध्यान देना है। और इसी में दो फॉर्मूला और बताया था, वो आप लोग को पता है। और ये 99% में बोला इसी फॉर्मेट में आएगा, और 1% तो ऊंच नीच तो लगे रहता है ना जीवन में, नहीं हुआ तो नहीं आएगा, है ना, पर 99% तो चांस है। तो ये अध्याय आप लोग को मैं खत्म कर दिया बच्चों, मिलता हूँ अब नए अध्याय के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, see you, take care.